तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ Whatsapp के नए कमाल का फीचर जो कि नया नया अभी लॉन्च किया गया है, बोल सकते हैं नए अपडेट में उसको नए फीचर को रोल आउट कर दिया गया दोस्तों। आज से कुछ टाइम पहले उन्होंने Whatsapp ने एक नया फीचर निकाला जिसका नाम था डिसअपेयरिंग मैसेज का, जिसमें अगर आप कोई मैसेज को या किसी चैट को डिसअपेयरिंग मैसेज में जाके अगर आप मैसेज करते थे, वहाँ पर सात दिन बाद वो मैसेज ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता था। बट अब वहाँ पर एक नया अपडेट निकाला है, अब वहाँ पर आप मॉडिफाई कर सकते हैं लाइक ट्वेंटी डेज या नाइन्टी डेज या सेवन डेज। मतलब कि अगर आप चाहते हैं किसी को आपने कोई चैट मैसेज पर मैसेज करा, वो 24 डेज बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, आप वहाँ पर उसको ऐसा ऑप्शन कर सकते हैं डिसअपीयरिंग मैसेज में। अब वहाँ पर एक और नया अपडेट निकाला या बोल सकते हैं एक नया फीचर निकाला जिसका नाम है default message timer. ये बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों। यहाँ पर क्या होगा, आप यहाँ डिफॉल्ट में सेट कर देंगे मैसेज, डिफॉल्ट में सेट कर देंगे एक टाइमर डिसअपीयरिंग मैसेज का। लाइक मैंने सेट कर दिया ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब कि जितने भी मेरे पास कोई अननोन मैसेज आएंगे या कोई भी ग्रुप में मैसेज आए कोई अननोन तरीके से, वो ऑटोमेटिक 24 आवर्स बाद डिलीट हो जाएगा। तो ये नया फीचर क्या है, कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ मिलेगा, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। <clears throat> दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Whatsapp के नए अपडेट का नए फीचर के बारे में। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले अपने Whatsapp को अपडेट कर लेना है। ये मैं बताने वाला हूँ Whatsapp के बीटा ही वर्जन पे। अगर आप बीटा यूजर हैं तो ये आपको ऑप्शन या फीचर आपको मिल सकता है, अगर नहीं मिला तो आप थोड़ा वेट करेंगे, या अगर आप नॉर्मल यूजर हैं तो भी आपको वेट करना होगा। फिर भी आपको जब भी अपने मोबाइल को देखना हो तो Whatsapp को आपको अपडेट करना होगा। जब भी आप अपने Whatsapp को अपडेट कर लेंगे, अपडेट करने के बाद यहाँ पर ओपन करेंगे तो सबसे पहले जो नया फीचर है यह है कि अगर आप किसी ग्रुप में या किसी चैट में जाते हैं, यहाँ पर उसकी प्रोफाइल में जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको नया ऑप्शन मिल रहा है डिसअपीयरिंग मैसेज का। नया ऑप्शन तो नहीं है, ये पहले ऑप्शन आता था। अब इसके अंदर आपको एक नया ऑप्शन सेटिंग मिल रही है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे पहले आपको सिर्फ सेवन डे का ऑप्शन मिलता था, अब यहाँ पर आपको दो नए ऑप्शन मिल रहे हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स और नाइन्टी डेज़ का आपको दिख रहा होगा। ये लेटेस्ट नया अपडेट में ये नए फीचर को दे दिया गया, मतलब कि चौबीस घंटे के बाद मैसेज चैट डिलीट हो जाए या फिर नाइन्टी डेज़ बाद ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए। तो ये हो गया सबसे पहला अपडेट या बोल सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड बताने वाला हूँ या बोल सकते हैं जो मेन अपडेट आया है डिफॉल्ट मैसेज टाइमिंग का, वो इसी के अंदर या इससे मिलता जुलता अपडेट आया है। तो उसके लिए आप दो तरीके से उस सेटिंग को कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ थ्री डॉट्स में, थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग पे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ अकाउंट पे, अकाउंट पे। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं जो ये फीचर है ऐसा है, मान लीजिए अगर आपने ये वाली जो मेरा ग्रुप है यहाँ पर आपने सेट करा है कि ये 24 आवर्स के लिए यहाँ पर मैंने सेट कर दिया कि 24 आवर्स बाद चैट डिलीट हो जाए। बट होगा क्या, अगर आपको कोई नया मैसेज या कोई नया चैट करता है वो तो भैया अनलिमिटेड है, उसमें तो ऑफ है। तो यहाँ पर जो नया अपडेट है उसी से मिलता जुलता आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, उसको सेट कर देंगे कि कोई भी नए ग्रुप या कोई नया मैसेज मेरे को कोई करता है तो ऑटोमेटिक वो चैट जैसा कि आप सेट करना चाहते हैं लाइक 24 आवर्स, सेवन डेज़ या 90 डेज़, आप वहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो कैसे, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर जैसे मैंने देख लिया आपने, मैंने इसको यहाँ पर ऑफ करके रखा है, मैंने इसको ऑन नहीं करा है। अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में आने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद जाना है अकाउंट में। अकाउंट में जाने के बाद जाना है प्राइवेसी में। प्राइवेसी में जाएंगे तो आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है, आप देखेंगे डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमिंग करके। ये पहले नहीं आता था, ये अभी आपको ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमिंग मतलब कि जितनी भी आपके पास जो ग्रुप या चैट जो भी है उसके अलावा कोई नया ग्रुप या नया चैट आता है तो ऑटोमेटिक उसके अंदर ये डिसअपियरिंग मैसेज वाला ये वाला फील्ड ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाए। लाइक मैंने यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब कि अगर कोई भी मेरे पास कोई नया मैसेज आएगा उसमें वो ऑटोमेटिक ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए होगा। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अभी आप देखेंगे मेरे पास कोई भी यहाँ पर, अभी मैं एक अपने नंबर से, तो यहाँ पर मैं अपने नंबर से एक मैसेज करता हूँ यहाँ पर, और आप देखेंगे वो जो मैसेज आएगा वो ऑटोमेटिक ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर ही आएगा। तो एक सेकंड में मैं यहाँ पर मैसेज करता हूँ, आप देख रहे होंगे मैंने ये मैसेज कर दिया है। अब ये मैसेज मेरा आ गया है और आप ऑटोमेटिक देख रहे होंगे यहाँ पर साइन बना हुआ आ गया है डिसअपीयरिंग मैसेज का, जो कि मैंने इनेबल नहीं करा हुआ था, खाली बस मैंने डिफ़ॉल्ट के लिए इनेबल करा था। और यहाँ पर आप देखेंगे तो by default use you are set default timer by disappearing message in chat, all new message disappear from chat twenty four hour. जैसा कि मैंने बताया ऑटोमेटिक यहाँ पर सेट हो गया है और ये ट्वेंटी फोर आवर्स पर ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो ये आप देखेंगे अगर आई भी करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपको ये ट्वेंटी फोर आवर्स वाला मैसेज ऑटोमेटिक एक्टिवेट दिख जाएगा। तो आप इसको चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। मुझे बहुत ही कमाल का फीचर लगा कि अननोन नंबर से कोई मैसेज आ जाता है तो ऑटोमेटिक ट्वेंटी फोर आवर्स बाद वो डिलीट हो जाए। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो वो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.